हेलो बच्चों, आज हम ऑसिलेशन चैप्टर का एक्सरसाइज का 13.10 क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन है। देखिए इस क्वेश्चन में लिखा है इन एक्सरसाइज 13.9 लिखा है ना, तो देखो ये क्वेश्चन आपका 13.9 से ही रिलेटेड है। 13.9 में जो जो चीज़ें हमें गिवन है वो सारी चीज़ें हमें यहाँ पे कंसीडर करनी है। जैसे ये फिगर हमें गिवन है तो ये फिगर हम कंसीडर करेंगे। दूसरा इसका स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट हमें गिवन है तो इसकी भी हमें ज़रूरत पड़ेगी। दूसरा यहाँ पे मास दे रखा है, ये जो ब्लॉक है इसका मास हमें थ्री के जी दे रखा है, इसकी भी हमें जरूरत पड़ेगी। आगे लिखा है the mass is then pulled side way to a distance of two centimetre and released. हमें इसे टू सेंटीमीटर पुल करना है एंड रिलीज कर देना है, तो यहाँ पे ये क्या करने लगेगा, देन रिलीज होने के बाद ये क्या करने लगेगा, यहाँ पे ऑसिलेशन करने लगेगा, ठीक है। तो अगर मैं इसे टू सेंटीमीटर इधर पुल करूंगा तो टू सेंटीमीटर पुल करने के बाद ये, अ, यहाँ पे ऑसिलेशन करेगा और उस ऑसिलेशन का जो amplitude होगा वो भी टू सेंटीमीटर ही होगा, ठीक है। तो देख, देखो ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं। के क्या है, स्प्रिंग कांस्टेंट है, एम इसका मास है, ये amplitude टू सेंटीमीटर है, तो ये स्प्रिंग था, इस, इस स्प्रिंग को हमने टू सेंटीमीटर तक इधर पुल किया था, फिर हमने इसे रिलीज कर दिया था, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक टू है, तो ये फिर इधर भागेगा, फिर यहाँ अंदर कंप्रेस भी होगा, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक भी क्या है, टू है। तो ये भी आपका amplitude है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस भी आपका amplitude ही होता है। <clears throat> चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं आगे क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है let us, uh, take the position of mass when spring is unstressed as x is equal to zero. वो ये कह रहा है कि जब स्प्रिंग अनस्ट्रेस्ड होगा, जब स्प्रिंग अनस्ट्रेस्ड मतलब जब वो मीन पोजीशन में होगा, तो वहां पे पोजीशन ऑफ मास को आपको x is equal to zero consider करना है। तो देखो जब स्प्रिंग यहाँ, ये ब्लॉक जब यहाँ पे होगा तो इस समय स्प्रिंग क्या है, अनस्ट्रेस्ड है, तो इसका जो पोजीशन है ना उसे हमें यहाँ पे x is equal to zero लेना है, जो कि होता भी है। जब पार्टिकल मीन पोजीशन में होता है तो उसका जो डिस्प्लेसमेंट होता है ना, जो पोजीशन ऑफ, आ, पार्टिकल होता है, चलो इसे हम थोड़ी देर के लिए पार्टिकल ही मान लेते हैं या ब्लॉक, उसका पोजीशन जीरो लिया जाता है। ये सबको पता होता है कि जब ब्लॉक, आ, मीन पोजीशन में होगा तो उसका पोजीशन क्या होता है, जीरो होता है। तो इसीलिए हमने यहाँ पे x is equal to zero ले रखा है, जो कि क्वेश्चन में हमें गिवन है। And the direction from left to right as positive direction of x axis. अगर लेफ्ट से लेकर के राइट इस वाली डायरेक्शन को हमें पॉजिटिव लेना है तो जस्ट इसका जो अपोजिट डायरेक्शन होगा उसे हम नेगेटिव लेंगे, ठीक है, इतना सभी को पता है। Give x as a function of time, हमें यहाँ पे एक्स और टी के लिए फंक्शन बताना है। Give x as a function of time for oscillating mass, यहाँ पे मास क्या कर रहा है, ऑसिलेटिंग कर रहा है। If at the moment we start the stopwatch, तो किसी मोमेंट पे हमने स्टॉप वॉच स्टार्ट करी तो t is equal to zero पे, यहाँ पे t is equal to zero पे हमने क्या लिया है, मास को कहाँ पे कंसीडर किया है, mass is at the mean position. तो हम t जब मास जो है मीन पोजीशन में होगा तो वहां पे हमने स्टॉप वॉच की मदद से t is equal to zero consider किया है। तो जैसे मान लो यहाँ पे पार्टी, ये मास जो है अभी मीन पोजीशन में है, तो यहाँ पे हमने t is equal to zero consider किया, ठीक है। चलो यहाँ पे साफ साफ कर लेता हूँ, ये आपका मीन पोजीशन है, ये आपका एक्सट्रीम है और ये आपका एक्सट्रीम है, ठीक है।
तो जब वो मीन पोजीशन में होगा तो हमें यहाँ पे t is equal to zero consider करना है और x is equal to zero consider करना है, ठीक है। फिर देखो, देखो ये जो ए पार्ट है, फिर बी पार्ट भी हमें दे रखा है। बी पार्ट में ये कह रहा है कि at t is equal to zero पे mass is at the maximum stretched position. तो जब, आ, मास मैक्सिमम स्ट्रेच्ड पोजीशन में होगा तो वहाँ पे भी हमें t is equal to zero लेना है, मतलब मैक्सिमम स्ट्रेच्ड पोजीशन मतलब राइट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में जब होगा। फिर नेक्स्ट एक और भी दे रखा हमें सी पार्ट, यहाँ पे कह रहा है when mass is at the maximum compressed position, जब स्प्रिंग कंप्रेस होगा, मैक्सिमम कंप्रेस होगा, तो वहाँ पे भी हमें t is equal to zero लेना है। फिर उसके लिए हमें क्या बताना है, ये एक्स टी के लिए फंक्शन बताना है, गिव फंक्शन, मतलब इन तीनों कंडीशन के लिए हमें फंक्शन बताना है, ठीक है। आगे लिखा हुआ है in what way do this function for SHM differ from each other. हमें उन तीनों फंक्शन को कंपेयर करना है और ये चेक करना है कि वो आपस में किस तरीके से डिफर है, इन frequency, इन amplitude और इनिशियल phase. क्या वो frequency में क्या उनमें कुछ डिफरेंस आएगा, क्या amplitude में कोई डिफरेंस आएगा, क्या इनिशियल phase में कोई डिफरेंस आएगा, ये हमें बताना है। तो देखो frequency और amplitude में तो कोई डिफरेंस नहीं आने वाला, ये तो सेम रहेंगी, क्योंकि अगर ये डिफर हो गई तो इसका मतलब वो SHM है ही नहीं, वो SHM है ही नहीं, तो ये तो डिफर नहीं होने वाले, सिर्फ इनिशियल phase में डिफर होने वाला है, ठीक है। इनिशियल phase थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट आने वाला है इन तीनों केस के लिए, क्योंकि हम t is equal to zero क्या ले रहे हैं, अलग अलग जगह में ले रहे हैं। मीन पोजीशन में t is equal to zero ले रहे हैं, फिर stressed position, maximum stressed position में t is equal to zero ले रहे हैं, फिर मैक्सिमम कंप्रेस्ड पोजीशन में t is equal to zero ले रहे हैं, तो आपका इनिशियल phase भी क्या होता जाएगा, चेंज होता रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखो ऐसा करते हैं, क्वेश्चन तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, लेकिन सबसे पहले यहाँ पे इसके लिए मान लो ये, ये जो मास है ना, यहाँ पे ये क्या कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है, तो उसके लिए एंगुलर frequency कैलकुलेट कर लेते हैं। तो एंगुलर frequency का फॉर्मूला क्या होता है, under root K by M होता है, ठीक है। तो जस्ट वैल्यू पुट कीजिए, के कितना दे रखा है, 1200 दे रखा है, एम कितना दे रखा है, 3 दे रखा है, तो ये 400 आ जाएगा यहाँ पे। तो अंडर रूट 400 क्या होगा भाई, इसका स्क्वायर रूट क्या होगा, 20 होगा, 20 रेडियन पर सेकेंड। तो ये तो आपका एंगुलर frequency निकल गया, ठीक है। अब देखो जो हमारा पार्ट ए है, पार्ट ए के लिए मुझे क्या करना है, give x as a function of time. मुझे एक फंक्शन बताना है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट के लिए फंक्शन बताना है, एक्स का मतलब डिस्प्लेसमेंट होता है। When mass is at mean position, जब मास कहाँ पे मीन पोजीशन में और वहाँ पे हमें t is equal to zero consider करना है। तो मास यहाँ पे ये मीन पोजीशन पे है, यहाँ पे हमने t is equal to zero ले लिया है और एक्स की वैल्यू भी 0 होती है यहाँ पे, ठीक है। तो चलो हमारे पास जो जनरल इक्वेशन होती है वो क्या होती है, A sine omega T plus phi, सभी को पता है, कॉस वाली भी होती है उसे भी यूज कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे साइन वाली यूज कर रहा हूँ, ठीक है। देखो मुझे क्या करना है, सबसे पहले इनिशियल phase कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो इनिशियल phase कैसे कैलकुलेट कर सकता हूं मैं, यहाँ पे हमें गिवन है कि यहाँ पे जब वो मीन पोजीशन में होगा तो मीन पोजीशन में x की वैल्यू 0 होती है और t हमें 0 पुट करना है, ठीक है। तो यहाँ t की जगह में 0 पुट कीजिए, x की जगह में 0 पुट कीजिए, आपको इनिशियल phase मिल जाता है, ठीक है। अब फिर उसके बाद क्या करेंगे बताऊंगा, सबसे पहले इनिशियल phase को हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो x की वैल्यू मैंने यहाँ 0 पुट कर दी, amplitude ये आपका a है, ये साइन लिखा और ओमेगा इंटू टी का वैल्यू कितना है, जीरो पुट करना है, प्लस फाइव। तो फाइनली ये जीरो अपॉन ए हो जाएगा, यहाँ जीरो ही हो जाएगा ये साइन, ये जीरो प्लस फाइव तो ये फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो ये जीरो इज इक्वल टू क्या हो गया आपका, साइन फाइव हो गया। तो ये साइन फाइव, फाइव क्या है आपका इनिशियल phase है, जीरो किसकी वैल्यू होती है भाई, साइन जीरो की वैल्यू जीरो ही तो होती है। तो फाइनली ये जो फाइव है, फाइव क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। तो फाइव क्या आपका इनिशियल phase है, तो इनिशियल phase कितना आया हमारा, इनिशियल phase कितना आया हमारा, जीरो आया, ठीक है। इनिशियल phase हमारा आया जीरो आया, ओके। अब देखो आप चाहो तो यहाँ पे देखो एक चीज हमें पूछी है, हमें ये भी पूछा give x as a function of time, हमें फंक्शन भी लिखना है इसके लिए, ठीक है। तो फंक्शन कैसे लिखेंगे, इसकी हेल्प से हम फंक्शन लिख सकते हैं, एक्स और टी के लिए फंक्शन लिखना हमें। तो ये मैंने लिखा x is equal to A sine omega t plus phi लिखा, तो एक्स लिखा, एक्स और टी की वैल्यू पुट नहीं करनी, ये तो जीरो और, अ, देखो x is equal to zero, t is equal to zero मैंने यहाँ पे इसलिए पुट किया था ताकि मैं इनिशियल phase मुझे मिल जाए, तो इनिशियल phase मुझे मिल गया, उसकी वैल्यू जीरो है। अब मुझे ये जो एक्सप्रेशन है ना, बस यहाँ वैल्यू पुट करनी है, बस x is t is equal to zero मत पुट कर देना, x is equal to zero मत पुट कर देना, ठीक है। सिर्फ amplitude की वैल्यू पुट कीजिए। amplitude कितना दे रखा है, टू दे रखा है, साइन दे रखा है, ओमेगा कितना दे रखा है, ओमेगा आपका, आ, ये ट्वेंटी दे रखा है, ट्वेंटी को पुट कीजिए, टी को एज इट इज लिख दीजिए, और ये प्लस, आ, फाइव कितना था, जीरो था, ठीक है। तो x is equal to initial phase हमने जीरो ही तो निकाला था, इसी को तो इनिशियल phase बोलते हैं। तो ये हो गया आपका टू साइन ट्वेंटी टी, ठीक है। तो ये फंक्शन हमें मिल गया, हमें यहाँ पे फंक्शन बताना था ना, give x as a function of time, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे ये टू सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट क्यों नहीं किया। तो देखो अगर मैं यहाँ पे वैल्यू सेंटीमीटर में पुट करता हूँ तो डिस्प्लेसमेंट भी हमें सेंटीमीटर में ही मिलता है, और अगर मैं मीटर में पुट करता हूँ तो डिस्प्लेसमेंट भी हमें मीटर में ही मिलता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बी वाला, देखो जनरल इक्वेशन तो हमारे पास यही है डिस्प्लेसमेंट के लिए, A sine omega t plus phi, ठीक है। तो इस तरीके से ये उसका मीन पोजीशन है, ये उसका एक्सट्रीम पोजीशन है, ठीक है। ये तो यहाँ पे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है बी वाले में कि आपको the mass is at the maximum stressed position t is equal to zero, t is equal to zero पे वो कहाँ पे, मैक्सिमम स्ट्रेस्ड पोजीशन पे, समझ में आ रहा है। तो स्प्रिंग सबसे ज्यादा स्ट्रेच कब होगा, जब स्प्रिंग, अ, वो जो ब्लॉक है, वो जो मास है वो यहाँ पे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमें t is equal to zero लेना है, ठीक है। यहाँ पे जब वो मैक्सिमम स्ट्रेस पोजीशन में होगा, यहाँ पे t is equal to zero लेना है। लेकिन जब पार्टिकल यहाँ पे पहुंच जाता है ना, जब ये ब्लॉक जब यहाँ पे पहुंच जाएगा तो उसका डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, डिस्प्लेसमेंट तो यही मीन पोजीशन से ही मेजर किया जाता है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की उसकी डिस्टेंस होगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी बच्चों, ये जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा इसी को amplitude बोला जाता है। तो यहां से लेकर के यहां तक के डिस्टेंस को क्या बोला जाता है, amplitude बोला जाता है। तो उसे मुझे इस तरीके से मेजर करना पड़ेगा, राइट हैंड साइड की तरफ मेजर करना पड़ेगा, इसीलिए पॉजिटिव भी आएगा।
एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एक्स का मतलब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। तो t is equal to zero पे एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ए आएगी। ए मतलब मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, जिसे हम amplitude भी बोलते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे टी की वैल्यू जीरो पुट कीजिए, एक्स की जगह में ये एक्स की वैल्यू ए पुट कीजिए यहाँ पे, तो एक्स की वैल्यू ए आ जाएगी, ये ए आ जाएगा, साइन आ जाएगा, ओमेगा आ जाएगा, टी की जगह में जीरो आ जाएगा, प्लस फाइव आ जाएगा, तो ये ए अपॉन ए हो जाएगा इज इक्वल टू साइन, ये जीरो हो जाएगा, ये फाइव बचेगा, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पे ये वन आ जाएगा कट करके, तो ये आपका साइन फाइव हो जाएगा। तो वन किसकी वैल्यू होती है, नाइन्टी की वैल्यू होती है। इतना सबको ही पता होगा साइन नाइन्टी डिग्री क्या होता है, वन होता है। साइन जीरो डिग्री क्या होता है, साइन जीरो क्या होता है, जीरो होता है, साइन नाइन्टी वन होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका ये साइन पाई, तो ये फाइव क्या हो जाएगा, फाइव मतलब इनिशियल phase क्या हो जाएगा आपका, पाई बाय टू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे इनिशियल phase कितना मिला, इनिशियल phase कितना मिला, पाई बाय टू मिला। देखो यहाँ पे इनिशियल phase कितना मिला था, जीरो मिला था, और इस वाले बी के लिए हमें इनिशियल phase कितना मिला, पाई बाय टू मिला। तो मुझे यहाँ पे अभी फंक्शन भी बताना है, इसके लिए give x as a function of time लिखा है ना, तो फंक्शन भी मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो इसकी हेल्प से हम फंक्शन लिख सकते हैं। एक्स लिखा, चलो पहले मैं इसे लिख देता हूँ, यहाँ पे इस फंक्शन को लिख देता हूँ, ये जनरल इक्वेशन आपकी। तो बस यहाँ पे हमें ना देखो यहाँ पे एक्स लिखा और ये ए, ए, ए का वैल्यू कितना है, देखो ए का वैल्यू कितना है, ए तो टू सेंटीमीटर है, तो टू को यहाँ पे लिख दो, ए की जगह में टू लिख दो, फिर साइन लिख दो, ओमेगा कितना दे रखा है भाई, ओमेगा ट्वेंटी दे रखा है, तो उस ट्वेंटी को यहाँ पे पुट कीजिए, टी को एज इट इज लिख दीजिए, प्लस फाइव का वैल्यू कितना है, पाई बाय टू है। बहुत से बच्चे ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पे एक्स और टी की वैल्यू क्यों नहीं पुट करी। अरे हमें यहाँ पे जो है ना give x as a function of time लिखा है ना, तो हमें फंक्शन बताना है, इसीलिए एक्स और टी की वैल्यू पुट, भाई अब यहाँ पे एक्स और टी की वैल्यू पुट नहीं करनी, यहाँ पे तो पुट करी थी, उसी की हेल्प से तो हमें यहाँ पे ये इनिशियल phase पता चला। अब इनिशियल phase पता चल गया तो सारी वैल्यू को यहाँ पुट कर दीजिए, पर एक्स और टी को पुट नहीं करना क्योंकि मुझे फंक्शन बताना है, ठीक है, फंक्शन भी बताना है, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब देखो ये हमें फंक्शन मिल गया, लेकिन देखो ये साइन 90 प्लस थीटा है, तो sine 90 plus theta cos theta भी होता है, ठीक है। तो, तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो, two sine 90 plus theta cos theta भी होता है, तो टू कॉस ट्वेंटी टी, इस तरीके से भी आप इसे लिख सकते हो इस फंक्शन को, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब देखो थर्ड वाला है आपका, थर्ड है यहाँ पे कह रहा है at the maximum compressed position, आपको t is equal to zero पे mass is at the maximum compressed position, ठीक है। तो देखो बताता हूं इसका मतलब क्या है। जैसे ये आपका मास है, ठीक है, तो यहाँ पे ये मास क्या कर रहा है, SHM कर रहा है, जो स्प्रिंग है। तो यहाँ पे तो स्ट्रेच हो रहा था, यहाँ पे क्या होगा, कंप्रेस होगा। जब वो यहाँ पे पहुंचेगा तो यहाँ पे मैक्सिमम कंप्रेस्ड पोजीशन में होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मुझे t is equal to zero लेना है।
तो जब वो यहाँ पे पहुंचेगा तो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा भाई, मैक्सिमम होगा। तो इस x की जो वैल्यू होगी, x जो होता है हमेशा मीन पोजीशन से ही मेजर किया जाता है, ये आपका मीन है। तो x की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, नेगेटिव ऑफ amplitude होगी। जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है उसे amplitude बोलते हैं। तो ये नेगेटिव आएगा क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड उसकी डायरेक्शन है, ठीक है। तो देखो इसकी जो जनरल इक्वेशन होगी, अगेन अभी से शुरू करते हैं आगे, इतना हमें डेटा मिल गया, एक्स की वैल्यू भी मिल गई, t is equal to zero पे, ठीक है। तो फॉर्मूला है हमारा, जनरल इक्वेशन है A sine omega t plus phi. तो एक्स की वैल्यू यहाँ पुट कीजिए माइनस ए, इस ए को भी यहाँ पुट कीजिए, साइन ए तो ऑलरेडी है पहले ही, ओमेगा इंटू टी का वैल्यू कितना आ जाएगा जीरो प्लस फाइव, तो minus A upon A is equal to sine, ये तो जीरो हो जाएगा, ये फाइव बचेगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ बचा minus one sine phi, minus one किसकी वैल्यू होती है भाई, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। साइन जीरो क्या होता है आपका, जीरो होता है। साइन नाइनटी क्या होता है भाई आपका, साइन नाइनटी मतलब pi by two, sine ninety क्या होता है आपका, वन होता है, ठीक है। फिर अगेन साइन नाइनटी के बाद साइन वन एट्टी कितना होता है आपका, साइन वन एट्टी का मतलब होता है पाई, ये अगेन जीरो होता है, ओके। फिर आपका sine three pi by two कितना होता है, थ्री पाई बाई टू का मतलब ninety into three, two seventy को बोलते हैं, ठीक है। इसकी वैल्यू माइनस वन होती है। देखो माइनस वन क्या होता है, साइन टू सेवेंटी डिग्री होता है, ठीक है। और ये साइन टू पाई कितना होता है, साइन टू पाई मतलब थ्री सिक्सटी डिग्री, ये जीरो होता है। देखो इसका ग्राफ पता तो होगा आप लोगों को, बहुत सिंपल है भाई, इसी चीज़ें पता नहीं है क्या आपको। यहाँ जीरो होता है, यहाँ वन होता है, यहाँ नेगेटिव वन होता है, ठीक है। तो ये साइन जीरो है, ये साइन नाइन्टी है, ये साइन वन एट्टी है, तो नाइन्टी पे वैल्यू मैक्सिमम है, ये वन है, साइन वन एट्टी पे जीरो है, साइन टू सेवेंटी पे नेगेटिव वन है, फिर साइन थ्री सिक्सटी पे जीरो है। तो ये रिपीट होती रहेगी वैल्यू, समझ में आ रहा है ना कुछ। तो ये साइन टू सेवेंटी है, थ्री पाई बाई टू लिखा जाता है, sine two seventy minus one होता है, ठीक है, इसकी वैल्यू। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका माइनस वन किसकी वैल्यू है, sine three pi by two की वैल्यू है, तो यहाँ पे साइन फाइव भी आ जाएगा। तो इस तरीके से फाइव की वैल्यू क्या मिल गई मुझे, थ्री पाई बाई टू मिल गई। तो ये आपको क्या मिल गया, इनिशियल phase मिल गया। देखो तीनों ही केसेस में इनिशियल phase क्या आ रहा है, डिफरेंट डिफरेंट आ रहा है, लेकिन amplitude और एंगुलर frequency सेम है, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, नहीं तो SHM ही नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो इनिशियल phase कितना आया यहाँ पे, ये थ्री पाई बाई टू आया। अब ये इक्वेशन थी ना, बस यहाँ वैल्यू पुट कर दीजिए, x is equal to हमारे पास क्या, A sine omega t plus phi है, तो x is equal to amplitude कितना था, टू था, साइन लिखिए ओमेगा कितना था, ट्वेंटी था, टी को एज इट इज रहने दीजिए, फाइव कितना है, थ्री पाई बाई टू है। तो ये क्या है आपका टू सेवेंटी प्लस थीटा है। तो एक फॉर्मूला बताता हूं आपको, sine two seventy plus theta क्या होता है भाई, साइन टू सेवेंटी थीटा आपका कॉस थीटा होता है, लेकिन नेगेटिव भी आता है ये, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे नेगेटिव भी आता है। अब बहुत से बच्चों को मैं यहाँ पे अब first quadrant, second quadrant, third quadrant, ये मैथ्स का पार्ट है। अब मैं इन चीज़ों को यहाँ पे आ, अगर वो चीज़ एक्सप्लेन करने लग गया तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगा, ठीक है आपका। तो यहाँ पर टू सेवेंटी प्लस थीटा, इसे थीटा समझ लीजिए, तो sine two seventy plus theta क्या होता है, नेगेटिव कॉस थीटा होता है, ठीक है। तो आप फाइनली इसे लिख सकते हो, इस तरीके से लिख सकते हो। देखो x is equal to यहाँ नेगेटिव आ जाएगा, ये टू लिखिए, ये कॉस आ जाएगा और इसे एज इट इज लिख दीजिए, ठीक है, ट्वेंटी टी। ये nine two seventy plus theta को कॉस थीटा लिखा जाता है, जैसे यहाँ पे लिखा ना टू सेवेंटी प्लस थीटा को नेगेटिव कॉस थीटा, तो नेगेटिव यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो ये आपका फंक्शन आपको मिल गया, ठीक है। वैसे ये फंक्शन भी हमें बताना था, इसलिए फंक्शन बताना भी जरूरी है, लेकिन इनिशियल phase तीनों ही केसेस में क्या आ रहा है, डिफरेंट आ रहा है। यहाँ पे इनिशियल phase इतना आया, यहाँ पे बी के लिए इनिशियल phase इतना आ रहा था, फिर ए के लिए इनिशियल phase इतना आ रहा था, ठीक है। तो क्वेश्चन कंप्लीट हो गया आपका।